प्रदेश बिज़ेपी की दिल्ली में आज रहम बैठक होनी है राजुसान की राज़निती खालात पर आज चर्चा होगी बिज़ेपी राज़्टी अध्यक्ष जेपी नड़ा इस बैठक में शामिल होंगी अपसे थोड़ी देर में ये बैठक शुरू होनी है बिज़ेपी प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया दिल्ली में मौझूद है और पुर्व मुख्य मंतरी राज़ेपी दिल्ली में मौझूद है बुलाग चंद कटारिया, राज़ेंद्र राठोर, किंद्री मंतरी, गज़ेंद्र श्रेखावत, अरजुर राम मेगवाल, सांसत केलाश शौधरी भी इस बैठक में शामिल तो राजस्तान के विज़ेपी के कई दिगश नेता इस बैठक में मौचूद है आपको बता दे कि पुर्व सियें, वसनुद्रा राज़े भी इस बैठक में पहुंची और आपसे थोड़ी ही देर में ये बैठक शुरू होगी जो कि बिज़ेपी के राश्टी अध्यक्ष जेपी नड़ा द्वारा ली जाए ये अपसे तोड़ी देर में बैठक की शिर्वात होनी है ये बड़ी और एहम जानकारी आपको दे रहें पुर्व सियें, वसनुद्रा राज़े भी दिल्ली में मौझूद हैं गुलाब चंद कटारिया, राज़ेंदर राठा और भीज, बैठक के लिए दिल्ली पहुँचे हैं तो वहीं केंद्री मंत्री गज़ेंदर शेखावत, अर्जुन राम, मेगवाल भी इस बैठक में शामिल होंगे सांसत केलाश चौधरी इस बैठक में शामिल होने के लिए दिल्ली पहुँचे हैं सभी दिगज नेता राज़स्तान से दिल्ली के लिए रवाना हुए हैं जो इस बैठक में शामिल होंगे अपसे थोड़ी ही देर में इस बैठक की शिरवात होगी और इसके अध्यक्षता करेंगे जेपी नड़ा तो राजस्तान से विजीपी के कई दिगर्ष नेता जोकी दिल्ली पहुँचे हैं इस बैठक में शामिल होने के लिए कई एहम मुद्दों पर इस बैठक में बाक्षीद की जाएगी और यही वज़े है कि ये बैठक कई माईनों में बेहद एहम माली जा रही है सभी दिगर्ष नेता आज इस बैठक में जुड़े हैं और अपसे थोड़ी देर में इस बैठक की शिर्वात होगी जेपी नड़ा इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे गजिंदर शेखावत इस बैठक में शामिल होंगे कैलाज चौधरी भी इस बैठक में शिर्कत करेंगे तो वहीं पूर्वसीय वसंद्रा राजवे भी इस बैठक में शामिल होने के लिए दिल्ली पहुंची है ये बड़ी और एहम जानकारी पूरु मुख्य मंतरी राजवी दिल्ली मौ मौझूद हैं इस बैठक के अध्यक्षता करेंगे कई एहम मुद्दों पर इस बैठक में बाक्चीत की जाएगी आपको बता दे कि आने वाले वक्त के लिए रणीती बराई जाएगी और किस तरह की तयारी होने हाई किस वो कौन से मुद्दे होंगे जिन मुद्दों को लेकर जनता की बीच पहुँचना है इन तमाम मसलों को लेकर आज इस बैठक में बाक्चीत की जाएगी अपसे तोड़ी देर में ये बैठक शिरू होगी जिसमें कई एहम मुद्दों पर बाक्चीत होगी तो राज़सान में फिरहाल किस तरह की राजनतिक हालात है इन मुद्दों को लेकर बाक्चीत की जाएगी और साथ ही वो कौन से एहम मुद्दे जिन मुद्दों के साथ जनता की बीच पहुँचना है